जै सिर्राधे मित्रों हरहर महादेव जैमातादी जैमा चंद्रवदनी मित्रों चंद्रवदनी भक्तिरस चैनल के माध्यम से आप सभी का स्वागत करते हैं माभगोती आद्यसक्ति चंद्रवदनी का आश्रिवाल आप सभी पे बना रहे यही माभगोती के चरणों में कामना और मित्रों आप सभी लोगों को देपावली, धन तेरस और गोबर्धन पोजन के हारदिक हारदिक सुब कामनाई आप सभी को मा लक्ष्मी का आश्रवाद प्राप्त हो यही मा भगवती से कामना, मा आद्यसक्ति से कामना और मित्रों आज का जो हमारा वीडियो है, यह वीडियो हम धन तेरस जो है धन तेरस के बारे में आपको बता रहे हैं तो धन तेरस जो है इस बार जो है धन तेरस पढ़ रहा है सनिवार को और 22 तारिक को धन तेरस पढ़ रहा है 22 अक्टूवर को सनिवार को जो है धनतेरस पढ़ रहा है तो धनतेरस की आप सभी को हार्दिक हार्दिक सुबकामना है भगवार कुवेर का आश्रिवाद आप सभी के ऊपर प्राप्त हो कुवेर महराज का आश्रिवाद आप सभी के ऊपर बना रहे यही कामना और मित्रों जो भी हमारे इस चैनल में चंदरवन्नी भक्तिरस चैनल में नए आए हैं वह हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें बैल आइकन का बटन जरूर दबाएं और वीडियो को अधिक से अधिक शेर आप करें तो धन तेरस के बारे में आपको कुछ सु समक्ष आपको बताएंगे तो आप लोग वीडियो को अधिक से अधिक सेयर करें तो धन तेरस जो है बार बाईस अक्टूबर को बाईस अक्टूबर दो हजार बाईस सनिवार के दिन पढ़ रहा है और धन तेरस जो है कार्तिक माह की किष्ण पक्ष की त्रियोदसी तिथी को धनतेरस कहा जाता है अब इस परवधनतेरस जो है यह क्यों मनाया जाता है तो कहते हैं कि समुद्र मंथन के समय जब हुआ था तो समुद्र मंथन के समय भगवान जो है धनमंत्री अमरित कलस लेकर परकट हुए थे इस दिन धनतेरस के दिन इसलिए इस तिथी को धनतेरस य या धनत्रियोंधसी के नाम से भी जाना जाता है तो समुदन मंतन से भगवान धनमंत्री जी का आगमन हुआ था धनमंत्री जी जो हैं अम्रित कलस को ले करके आये थे तो इसलिए इस परव को मनाया जाता है धन्तेरस को मनाया जाता है अब धन्तेरस के दिन क्या करें और क्या ना करें तो धन्तेरस के दिन भगवान धनवंतरी और मा लक्ष्मी वा कुवेर देव का पूजन करना चाहिए कई लोग इस दिन क्या करते हैं नए बरतन खरीदे हैं सोना चांदी खरीदे हैं तो कहा जाता है कि धनतेरस के दिन कुछ ना कुछ खरीदना ही चाहिए ऐसा करना शुब माना जाता है तो धनतेरस के दिन कुछ ना कुछ जरूर खरीदें अब जैसे जैसे समय आगे बढ़ता पहले प्राचीन समय में लोग धंतेरस के दिन क्या है सोना चांदी आभूसन और बरतन इत्यादी खरीते थे और धंतेरस के दिन जो है जाड़ू खरीदना भी सुमाना जाता है जाड़ू भी खरीदा जाता है धंतेरस के दिन तो प्राचीन समय में लोग यह सब खरीते थे प गई तो अब धिरे धिरे लोग इने भी इसमें सामिल करने लग गए अब धनतेरस के दिन क्या खरीदना सुब होता है क्या क्या खरीदना चाहिए तो धंतेरस के दिन जो हैं बरतन इत्याज तो आप खरीदी सकते हैं या अन्य जो भी आप लोग खरीद सकते हैं वह खरीदना चाहते हैं सोना चांदी तो वह खरीद सकते हैं परंतु बिसेश कर धंतेरस के दिन जो हैं पीतल के बरतन खरीदने चाहिए और इसके अला जाता है मानता है कि धंतेरस के दिन ये चीजे घर में आने से मा लक्षमी और धनवंतरी भगवान की कृपा से उस घर में आरूग्यता और सम्रिद्य आती है इसके अलावा इस दिन जो है धंतेरस के दिन विसेश कर प्राचिन सवे में विसेश कर जाडू खरीदने की हमें सुभ और मंगल हो अब धनतेरस के दिन क्या नहीं खरीदना चाहिए इसके बारे में भी आपको बताते हैं तो धनतेरस के दिन जो है जो नुकली चीजें हैं जैसे चाकू कील हदियार जो होते हैं ऐसे बस्तों को नहीं खरीदना चाहिए ऐसा करना ऐसी जो की नौकदार जो सामान है जैसे आपका चाकू हो गया ऐसी चीजों को इस दिन नहीं खरीदना चाहिए ऐसी बस्तों को नहीं खरीदना चाहिए जैसे जाड आपका चाकू कैंची पिन सुई या कोई भी धारदार कोई भी बस्तो है ऐसा सामान खरीदने से धंतेरस के दिन बचें ऐसा सामान खरीदना इस दिन धंतेरस के दिन सुब नहीं माना जाता है और कहते हैं इस ऐसे सामान को धंतेरस के दिन जो है चाकू, सुई, ऐसे नोगदार चीजे जो खरीदता है तो उस से इस सामान को खरीदने से कि उस व्यक्ति के जीवन में कंगाली आती है इसलिए धनतेरस के दिन ऐसे सामान को न खरीदें और दूसरा कहते हैं कि धनतेरस के दिन जो है पलास्टिक से बनी हुई जो सामागरी है पलास्टिक से बनी हुई जो चीज़ें बस्तुएं हैं उन्हें भी नहीं खरीदना चाहिए तो धन तेरस के दिन आप जो हैं सिर्फ और सिर्फ जो हैं स्वर्ण, चांदी, आभूसन, तामबा, पीतल जो भी धातुएं हैं इन धातुएं को खरीद सकते हैं इसके साथ कोई भी बरतन इत्यादी जो घर के उप्योगी बस्तुएं हैं इन्हें आप खरीड सकते हैं सिर्फ नोकिली चीज़ों को न खरीदें जैसे कैंची और चाह को इत्यादी बस्तों को सुई इत्यादी बस्तों को आप नहीं खरीदें बाकी अन्यवस्तों को आप खरी सकते हैं तो 22 जो अक्टुवर को धन तेरस का जो सुब परवर है वह आ रहा है तो धन तेरस की आप सभी को हार्दिक सुब कामनाएं और आगे अब हम दूसरे बीडियो में आपको दीपावली के बारे में जानकारी देंगे दीपावली का जो सुब मूरत है पूजन का वह कब किया जाएगा उसके बारे में भी आपको अवगत कराएंगे और धन तेरस के दिन आप सभी लोग गनेश जी का और लक्ष्मी जी का पूजन जरूर करें और धन तेरस के दिन जो हैं आप अपने मुख्य द्वार पे अपना कि घर में सुभता घोगी लक्ष्मी का वास होगा मा भगवती का आश्रवाद धन मंत्री भगवान का आश्रवाद पराइब और कुवेर महाराज का अश्रवाद आपको प्राइबत होगा और कहते हैं कि द्द्थजन 3 के दिन जो द्भवती चांदी खरीदता है और चांद खराब है तो राहु खराब अगर किसी व्यक्तिका है तो वह चांदी जरूर ख़दी दे और उसका धंते रस के दिन उसका पूजन करके अगले दिन वह किसी को दान करें किसी ब्राह्मन को दान करें तो राहु गर सुफल की प्राप्ति करता है तो आपको आज का हमारा यह वी रेव सम्भूब